Deoli Uniara seat पर चलते उपचुनावों में हुआ thappad kaand सबको याद है। इस घटना में थप्पड़ मारने वाला कोई और नहीं बल्कि खुद उपचुनाव प्रत्याशी naresh meena था। तो थप्पड़ खाने वाला चुनाव की जिम्मेदारी संभाल रहे SDM Amit Chaudhary इस thappad kaand के बाद Deoli Uniara हॉट सीट में बदल गई। वोटिंग के दौरान समरावता गांव में SDM को थप्पड़ मारने के आरोपी naresh meena ने आखिरकार इस चुनाव में अपना जलवा दिखा ही दिया। कांग्रेस से बगावत कर चुनाव मैदान में कूदे naresh meena ने कांग्रेस प्रत्याशी केसी मीणा की जमानत जब्त करवा दी। उपचुनाव में naresh meena ने कांग्रेस प्रत्याशी से डबल वोट लिए। देखा जाए तो Deoli Uniara सीट जीतने के लिए कांग्रेस के दिग्गजों ने कोई कमी नहीं छोड़ी थी, क्योंकि केसी मीणा का नामांकन दाखिल करवाने के लिए पूर्व CM Ashok Gehlot, PCC chief Govind Singh Dotasra, नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली और टोंक सवाई माधोपुर सांसद हरीश मीणा समेत कांग्रेस के तमाम बड़े नेता जुटे थे। उसके बाद भी कांग्रेस प्रत्याशी के चारों खाने चित होकर जमानत जब्त करवाने की चर्चा खूब हो रही है। चर्चा में सवाल ये भी उठ रहा है कि सचिन पायलट के प्रभाव वाले Deoli Uniara में बड़े नेताओं की ताकत भी कांग्रेस प्रत्याशी की जमानत नहीं बचा पाई। इधर जेल में बंद naresh meena के रिजल्ट को लेकर भी लोग टकटकी लगाए देखते रहे। आखिर naresh meena की हार हुई, लेकिन पहली बार निर्दलीय प्रत्याशी को 60,000 वोट मिले और इसी कारण से कांग्रेस की जमानत जब्त हो गई। naresh meena की हार के बाद मुकेश मीणा ने Deoli Uniara की जनता को धन्यवाद दिया। मुकेश मीणा ने कहा कि जनता के सुख दुख में हमेशा साथ खड़े रहेंगे। सभी ने देखा हमने कांग्रेस की जमानत जब्त करा दी।
सबसे पहले तो मैं हमारे जो देवतुल्य हमारी जो Deoli Uniara के जो हमारे लोग हैं, सबको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि उनका इतना जो भरपूर प्यार जो हमें मिला है सर्व समाज का, तो सभी का मैं कोटि कोटि बहुत बहुत मैं धन्यवाद। और जीवन भर हम ऋणी रहेंगे और मैं जब भी उनके दुख और सुख में हम आगे तैयार रहेंगे। हमारा संघर्ष जारी है और हम जनता के लिए, क्योंकि ये हमारा एक मात्र 15 दिन, हमारी 15 दिन की मेहनत थी और अब हम कंटिन्यू इनके बीच में रहेंगे, जनता की हम सेवा करेंगे, उनके दुख सुख में हमेशा हम तैयार रहेंगे।
वैसे तो कांग्रेस के टिकट वितरण के बाद ही बवाल शुरू हो गया था। naresh meena ने सांसद हरीश मीणा पर 8 करोड़ रुपए में टिकट बेचने का बड़ा आरोप भी लगा दिया था। आरोप लगे कि जो कुछ दिन पहले तक भाजपा का झंडा लेकर घूम रहा था, उसे टिकट देकर कांग्रेस ने हंसी का काम किया है। दूसरी तरफ कांग्रेस की ओर से पलटवार करते हुए naresh meena को गुंडा, डकैत आदि शब्दों का इस्तेमाल करते हुए उठाई गिरा तक का डाला। इसके बाद सचिन पायलट ने सभी नेताओं को भाषा का नियंत्रण रखने की चेतावनी दे डाली, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी और कांग्रेस पार्टी का Deoli Uniara जैसा किला हिलने लगा था। इसका बड़ा कारण यह भी रहा कि कुछ दिन पूर्व भाजपा से टिकट मांग व्यक्ति को कांग्रेस में शामिल कर टिकट दे दिया गया और टिकट मांग रहे 28 स्थानीय नेताओं को दरकिनार कर दिया। यही मुख्य कारण है जो कांग्रेस को तीसरे नंबर पर लाकर खड़ा कर दिया। रही सही कसर समरावता गांव में हुए thappad kaand ने पूरी कर दी। Sach Bedhadak के लिए संवाददाता सुनील यादव की रिपोर्ट।